Hello everyone, welcome to Swadhyaya. तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख चुके हैं और थंबनेल में आप लोगों ने देख लिया है कि आज हम लोग sebi grade A phase 1 paper 1 का एनालिसिस करने वाले हैं। और इसमें मैं आज अभी आप लोगों को मैथ्स का same to same questions, most of the questions with options आपको बताने वाला हूं, ताकि आप लोग अपने आंसर्स को मैच कर सकें। और होप आशा करता हूं कि आप लोगों का एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा गया होगा। तो चलिए बिना विलंब किए हुए सेशंस की शुरुआत करते हैं। और हाँ, जिसे भी ये पीडीएफ मिले वो यहाँ डायरेक्ट क्लिक here पे क्लिक करके आप सीधा वीडियो सॉल्यूशंस पे आ सकते हैं। और जो लोग चैनल से नहीं जुड़े हैं वो नीचे जो डिस्क्रिप्शन में और भी लिंक दिए गए हैं Telegram channel का, वहाँ पे भी आप क्लिक करके चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चंस को हम लोग बनाने का कोशिश करते हैं। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है ये। तो ये सेम है, सेम टू सेम डाटा है, जो भी एग्जाम्स में आए थे वो सेम है। तो इसी तरह का क्वेश्चन था, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज हो सकता है बट ये डाटा सब सेम था। तो देख लीजिए कि यहाँ से सबसे पहले हम लोग इसको पढ़ने का कोशिश करते हैं। Study the table and answer the following questions, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ था total number of black and white and colour printer, ये टोटल नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे दिया गया था ratio of total number of black and white and colour printer, ठीक है। तो इसको हम लोग को सोल्व करना है और ये क्वेश्चन इस तरह से दिए गए थे। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, तो सबसे पहले एक टेबल बना लेते हैं, ठीक है, अलग अलग। तो टेबल बना लेते हैं। तो ये कितना 1 2 3 4 5 5 5 का है और 5 ऊपर है, ठीक है, 5, ठीक है। ये हम लोग सबसे पहले टेबल बना लेते हैं जल्दी जल्दी, ठीक है, ABCD, ठीक है। और यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट और प्लस ये क्या है, कलर है, ठीक है, black and white plus colour हो गया। यहाँ ये टोटल वाला है, तो टोटल ये कितना है, तो टोटल हम लोग लिख ही लेते हैं। कोई एग्जाम में आप लोग भी जल्दी जल्दी इसको लिख लिया करिए, क्योंकि जितना डाटा आपके पेज पे लिखा हुआ रहेगा उतनी इजी आप इसको सोल्व कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका रेशियो दिया गया है, ठीक है। तो चलिए इसका रेशियो दिया गया है, तो रेशियो क्या दिया हुआ है, 2 3 दिया हुआ है। तो इसको रेशियो को मैं यहाँ नहीं लिखता हूँ, बट आप लोग एग्जाम में इसको लिख लिया करो ताकि इजी रहे, ठीक है। तो चलिए इस रेशियो को नहीं लिखते हैं, यहाँ पे बस हम लोग सीधा नंबर ही लिख लेते हैं टोटल, ताकि फ़ायदा हो, ठीक है। तो चलिए टोटल में यहाँ पे कितना है, 3 2 5, तो ये टोटल कितना हो गया, यहाँ पे टोटल है और टोटल का रेशियो दिया गया है। तो ये 3 और 2 को जब ऐड करेंगे 5 हो जाएगा, और इसको 200 से करेंगे तो कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा, ठीक है। तो 40 हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये ब्लैक एंड वाइट और ये प्लस कलर, ठीक है, वाइट ये प्लस कलर वाले हो गया, ठीक है। तो ब्लैक एंड वाइट तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा आपका 80 80 और ये हो जाएगा कितना 120, ठीक है। यदि इसको हम लोग करते हैं तो ये कितना हो जाएगा 3 2 5 6, तो ये हो जाएगा 180 और ये हो जाएगा 120, ठीक। फिर इसको यदि हम लोग करते हैं तो 4 3 7 7 6 42 60, तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा 180 और ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा 240, ठीक है। और फिर हम लोग इसको करते हैं तो 12 3 36 30, तो ये हो जाएगा कितना, तो 150 और ये हो जाएगा कितना, तो ये हो जाएगा 210, ठीक है। और इसको जब हम लोग करते हैं तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा 5 2 7 7 चौका 28, तो ये हो जाएगा 80 और ये हो जाएगा 200, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग डाटा को लिख लिए, ठीक है। तो चलिए इस डाटा को हम लोग 1 मिनट मैं एक काम करता हूँ कि इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि इजीली हम लोग इसको इधर थोड़ा सा हम लोग कैलकुलेशंस का पार्ट इजीली कर सकें, ठीक है। तो थोड़ा सा छोटा टेबल हम लोग बना लिए। चलिए, तो यहाँ पे दिया गया हुआ था कि difference between total number of black and white and colour printer, ठीक है, black and white and colour, ठीक है। तो ये देखिए black and white and colour from A and C, तो ए एंड सी कितना हो गया, ये हो जाएगा कितना 620 A and C shops, and total number of black and white printers from D and C, total number of black and white printers from D and C, तो ये डी एंड सी हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा 230 330 330 हो जाएगा, ठीक है। तो 0 ये 12 12 5, तो ये 290, ठीक है। तो जिन्होंने आंसर टिक किए होंगे 290, उनका आंसर सही होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट बढ़ने से पहले इस डाटा को हम लोग कॉपी पेस्ट करके रख लेते हैं ताकि आगे सारे क्वेश्चंस में हम लोग को फ़ायदा मिले, ठीक है। तो 1 मिनट, इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लूँ, ठीक है। चलिए, तो हम लोग कहाँ पे थे, यहाँ पे थे। चलिए, तो ये सेम टू सेम क्वेश्चन है एग्जाम का, और एग्जाम में एग्जैक्ट यही आपका आंसर आया होगा अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ, तो आप समझ लीजिए कि ये आपका आंसर सही था। तो चलिए हम लोग सेकंड नंबर क्वेश्चन से पढ़ते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है कि from store A 40% of black and white printers are sold, ठीक है। तो स्टोर ए से 40% सोल्ड है, ठीक है। And from the shop And from the same shop 30% of colour, ये प्रिंटर है, सॉरी, ठीक है, colour printer sold, then find the total number of unsold printers of A, ठीक है। तो ये 40% सोल्ड है तो 60% अनसोल्ड है, तो 80 का 60% मतलब 3/5, ठीक है, 80 का 3/5 और ये प्लस 120 का 7/10, ठीक है। तो इसको यदि हम लोग इस तरह से कट कर देते हैं तो 16 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 48 और ये हो जाएगा 12 84, ठीक है। तो इसका आंसर जो है 132 था। तो जिन लोगों ने 132 ऑप्शंस में मार्क्स किए हैं उनका आंसर सही है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं, थर्ड। तो find the total number of black and white printers from shop BCD, black and white printers from shop BCD। तो देखिए BCD, तो ये कितना हो जाएगा 18 9 36, 410 और 510, तो ये हो जाएगा 510, ठीक है। तो जिन्होंने 510 मार्क्स किया था उनका आंसर सही है, ठीक है। तो चलिए find the ratio of total printers from A and E, total printers, find the ratio of total colour printers, ठीक है। ये कलर प्रिंटर्स की बात करें ए एंड ई की, तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा 320, ठीक है। और and ratio of black and white printers, and ratio of black and white printers from shop C, and ratio of black and white printers from shop C, and ratio of, तो ये 180 हो गया, ठीक है। तो इसको हम लोग कट करते तो ये 16:9 हो जाएगा। तो ये जिनका आंसर ये आया था 16:9 एक, तो उनका ये सही है DI में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। या फिर पूछा गया था कि percentage of total number of black and white printers from shop B, total number of black and white printers from shop B, ठीक है, ये 180, and total colour printers from shop D, इसका परसेंटेज पूछा गया था, ठीक है, तो D, ठीक है। तो इसको हम लोग किए थे और इसको यदि हम लोग करते हैं तो 3 से 30 से 0 से 0 कट किया तो ये 6 और ये 7, ठीक है। और यहाँ पे इंटू 100 है, ठीक है, तो इंटू 100 है तो हो जाएगा 600/7, तो ये हो जाएगा 56 40, तो 85.55 था, तो 85.55 करके कोई ऑप्शन नहीं था, अप्रॉक्स में था, तो वहाँ पे 86 दिया गया था। तो जिन्होंने 86 मार्क किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आपको देख के ही लग रहा होगा कि यहाँ पे 3 का है और यहाँ पे 5 का है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आप हमको देख के ही लग रहा। तो चलिए इसको हम लोग करते हैं, तो ये हो जाएगा 45 पंचे 225, ठीक है, तो 2 5 2 पंचे 25 2 27, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे कितना ऐड हो रहा है, तो यहाँ पे +4 ऐड हो रहा है, ठीक है।
और यहाँ पे कितना ऐड हो रहा है, तो 57 27 और यहाँ 3, ठीक है। तो यहाँ पे कितना ऐड हो रहा है, यहाँ पे 2 ऐड हो रहा है, ठीक है। तो it means कि यहाँ पे क्या ऐड होगा, यहाँ पे इंटू 4 होगा और प्लस 3 ऐड होगा, ठीक है। तो ये इतना आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या ऐड होगा, तो यहाँ पे मान लीजिए कि डिजिट जो था x था, तो x into 6 और यहाँ पे 4 ऐड हुआ तो यहाँ पे प्लस 5 ऐड होगा is equal to 545, ठीक है। तो यदि इसको हम लोग करते हैं तो 6x is equal to 540 हो जाएगा, तो x is equal to 96 54 90, तो ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो है 90 हो जाता। तो जिन लोगों ने 90 मार्क्स किया था उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो 90 वाले का आंसर सही है। चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे भी हम लोग देख के ही आइडेंटिफाई कर लेंगे कि कुछ मल्टीपल्स में ही चल रहा है, क्योंकि इतने लंबे लंबे गैप हैं तो इतना लॉन्ग लॉन्ग गैप ऐसे हो नहीं सकता है। तो चलिए इसको हम लोग कुछ करते हैं। देखिए यहाँ पे तो इंटू 1 प्लस 4, ठीक है, इंटू 2 प्लस 9, ठीक है, और इंटू 3, तो ये कितना हो जाएगा इंटू 3, तो ये हो जाएगा 3 1 5 3, ठीक है। तो यहाँ पे इंटू 16, ठीक है, तो 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, यहाँ पे 4 का स्क्वायर, तो यहाँ पे 5 का स्क्वायर, तो और यहाँ पे मल्टीपल में क्या हो जाएगा 1 2 3, तो यहाँ पे 4 और यहाँ पे इंटू 5 और प्लस 6 का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, तो ये 0 5 हो जाएगा लास्ट में, और यहाँ पे 36 हो जाएगा। तो लास्ट में 41 वाला एक ही था वहाँ पे, तो जो 41 वाला था वो क्या था, तो जो भी था वो आप लोग उसमें यदि टिक करते तो वो आंसर बिल्कुल सही होता। मैं इसको निकाल के दिखा दे रहा हूँ, तो ये हो जाता 35, यहाँ पे 35 होगा। तो इस तरह से आप यूनिट डिजिट से भी इसको टिक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छी प्रॉब्लम्स दी गई थी, तो इसको हम लोग सोल्व करते हैं। कि दिया गया था कि certain amount is invested at the rate of 20% per annum calculated on CI, ठीक है। तो CI पे दिया गया था फॉर 2 इयर्स, ठीक है, 2 इयर्स के लिए दिया गया था। और यहाँ से जो and interest received from CI, और यहाँ से जो भी इंटरेस्ट रिसीव्ड हुआ उसको जो है सो फर्दर 2 इयर्स के लिए दे दिया जाता है SI पे, ठीक है, 2 इयर्स के लिए, और SI पे दे दिया जाता है, ठीक है, 15% पे। और इस तरह से जो टोटल अमाउंट जो रिसीव्ड होता है इंटरेस्ट से वो इतना था। तो आपका इनिशियल अमाउंट बताना था कि ये सर्टेन अमाउंट क्या है, ठीक है। तो इसको हम लोग 2-3 तरह से बना सकते हैं। एक तो एक्स मान के बना सकते हैं, फिर सिंपल इंटरेस्ट करके P into 1 plus R by 100 पर पावर एन करके, बट वो आपका बेसिक्स मेथड है।
तो उसको हम लोग मत बनाएं। आप सबसे पहले यहाँ पे कोशिश करिए कि किसी भी प्रॉब्लम को 100 से बनाएं, थाउजेंड्स मान के बनाएं, इस तरह से आप लोग बनाने का कोशिश करिए, ठीक है। ये एक्स वाला ठीक नहीं है क्योंकि एक्स वाला से करेंगे तो बहुत ही लेंदी कैलकुलेशन चल जाएगी और एग्जाम में एक्स वाला में होता है ना, जैसे एक्स वाला छोड़िए, एक्स वाला को मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि वो बहुत सारे चैनल्स पे उसका सोल्यूशन दिया गया है, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे हम लोग करते हैं। तो यदि 100 से करते हैं तो देखिए 100 से करते हैं तो फर्स्ट ईयर 20, फर्स्ट ईयर 20, और इसके बाद जो है सो ये SI पे भी रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, ये 20% का, तो यहाँ पे हो जाएगा, तो टोटल जो है सो इंटरेस्ट आ जाएगा 44 का। और फिर इस पर यदि 30% करते हैं तो ये डेसिमल में आ जाएगा, तो इसलिए 100 वाले को हम लोग प्रोसीड नहीं करेंगे, हम लोग थाउजेंड्स वाले थाउजेंड्स मान लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग जब थाउजेंड्स मानते हैं, ठीक है, हम लोग थाउजेंड्स मानते हैं, तो थाउजेंड्स मानते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा कितना 200 फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, और यहाँ पे हो जाएगा कितना 40, ठीक है। तो टोटल इंटरेस्ट हो गया 440, 2 ईयर CI पे टोटल इंटरेस्ट हो गया 440। और यहाँ पे दिया गया क्या कि फिर जो है इस इंटरेस्ट को SI पे 2 इयर्स के लिए हम लोग दे देते हैं, ठीक है। SI पे 2 इयर्स के लिए दे देते हैं, तो ये हो जाएगा 440 इंटू 30, 15 इंटू 2 बाई 100, तो ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा हमारा 132 हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल इस दोनों को हम लोग यदि ऐड कर लेते हैं, तो इस दोनों को हम लोग ऐड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा 572। तो 572 is equal to हो जाता है 1430, यहाँ पे ये वैल्यू दिया गया है, तो 1 is equal to 1430 572 और ये थाउजेंड्स is equal to, क्योंकि हम लोगों ने इनिशियली तो थाउजेंड्स माना था, इसको तो हम लोगों ने माना नहीं था। तो जब इसको हम लोग सोल्व करते हैं तो इसका आंसर हम लोग का आ जाएगा 2500, ठीक है, 2500। तो जिनका 2500 आया था उनका आंसर सही है, ठीक है। चलिए इसको हम लोग करते हैं। देखिए एक ये क्वेश्चंस में भी थोड़ा सा डाटा में डिफर हो सकता है, अब एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है कि वहाँ 1/2 दिया, I think 1/4 ही था, तो जो भी हो बट मेथड यही है, आप लोग मेथड जान लो। इसका एग्जैक्ट आंसर मुझे याद नहीं है कि एग्जाम्स में क्या थे, बट इनका जिसका मैंने किया है वो मैं बता दिया हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए ए और ये बी है, ठीक है, ये 1/4 ऑफ the work करता है सेम टाइम में, और ये भी जो है सो 3/4 ऑफ the job करता है, तो ठीक है। तो एक टेक्निक है कि इसको हम लोग फ्रैक्शंस को हटा लेते हैं, ठीक है। तो फ्रैक्शंस हटाने का दो टेक्निक्स होता है। फर्स्ट टेक्निक, इसको इधर कर दीजिए, इसको यहाँ से इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसको इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, फ्रैक्शंस हट जाएगा। और सेकंड टेक्निक ये है, इस दोनों का LCM ले लीजिए और इसको ऊपर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये जो है 1:3 हो जाएगा, ये एफिशिएंसी हो जाएगा। तो टाइम हमारा क्या हो जाएगा, टाइम अपोजिट होता है, तो टाइम जो है 3:1 के रेशियो में हो जाता है, ठीक है। और ये क्या बोला है कि if they work individually then the difference between the time taken by A and B is 4, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में जो है 4 का डिफरेंस होना चाहिए टाइम के बीच में, 3 और ये 1 के बीच में जो है ये 4 का डिफरेंस देगा। तो ये कब देगा, तो जब ये 6 होगा ये 2 होगा, ठीक है, तो जो है ये 4 का डिफरेंस दे देगा। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे 8 हो जाएगा। तो इसी तरह से कुछ दिया गया था, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है कि क्या दिया गया था, बट इसी तरह से वो प्रॉब्लम बनता, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। ये क्वेश्चन एग्जैक्ट था, इसका आंसर जिनको 18 आया होगा मुझे याद है, तो जिनका 18 आया होगा आंसर उनका बिल्कुल सही है। बट चलिए इसको सोल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ डाउनवर्ड है, अपवर्ड है, तो ये कितना है, ये 1/2 है, तो ये डाउनवर्ड वाला 1 ज़्यादा है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग रीड करते हैं इसको, तो ये ज़्यादा है, तो ये 3:1 3:2 हो गया, तो ये x हो गया, x हो गया। और यहाँ पे क्या बोला है, total time taken to travel 48 kilometre up stream and 36 kilometre down stream is 6 hours, ठीक है। 6 our up stream और डाउन स्ट्रीम का देखिए, तो स्पीड और क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। तो अब लिख टाइम is equal to क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो डिस्टेंस बाय स्पीड, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, डिस्टेंस अप स्ट्रीम में 48, ठीक है, तो 48 बाई 2x, ठीक है, और 36 by 3x is equal to 6 hour, ठीक है। तो इसको यदि हम लोग कट करते हैं तो ये 12 हो जाएगा, और इसको हम लोग यदि कट करते हैं तो ये हो जाएगा 24 हो जाएगा। तो ये 36 is equal to 6x हो जाएगा, तो x is equal to 3 हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों को पूछा गया था क्या, वहाँ पे हम लोग को डाउनवर्ड स्ट्रीम पूछा गया था, तो ये जाए यहाँ पे हम लोग हो जाएगा, ये यहाँ पे सॉरी यहाँ पे ये 6 होगा, ठीक है। तो ये 6 होगा, तो ये हो जाएगा 3 × 6, तो ये हो जाएगा 18 हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये भी काफ़ी अच्छी प्रॉब्लम्स थी, तो चलिए इसको हम लोग करते हैं इस प्रॉब्लम्स को, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ने का काम करेंगे। The amount invested by B is double the amount invested by A and thrice the amount invested by C, ठीक है। Investment profit for A B C respectively is 1:2:3. The difference between profit of A and C is 1410, ठीक है। Then find the total profits. तो हम लोग को पता है प्रॉफिट is equal to क्या होता है, इन्वेस्टमेंट इंटू टाइम होता है। तो हम लोग इसको निकाल लेंगे तो ऑब्वियसली निकल जाएगा। तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम लोग इन्वेस्टमेंट्स का रेशियो निकालते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट्स का रेशियो निकालते हैं किसके लिए, ए बी एंड सी के लिए, ठीक है।
ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, the amount invested by B is double the amount invested by A, ठीक है, B is double the amount B is double the amount invested by A, ठीक है, and thrice the amount invested by C, ठीक है। और B का जो अमाउंट है, बी का जो अमाउंट है वो C से थ्राइस है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से 1 लिख लिए, ठीक है। तो आप लोगों को पता है कि ये इधर शिफ्ट कर जाता है 2 और ये 3 जो है इधर शिफ्ट कर जाता है, तो ये इसका रेशियो कितना हो जाएगा 3:6:2 हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा इन्वेस्टमेंट्स का रेशियो आ गया, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट्स का रेशियो आ गया। तो टाइम का रेशियो क्या दिया गया रिस्पेक्टिवली, टाइम का रेशियो दिया गया 1:2:3, तो प्रॉफिट बराबर इन्वेस्टमेंट इंटू टाइम होता है, तो ये 3 12 6 हो जाता है। तो जब हम लोग इसको करेंगे तो 1 4 2 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए ए और सी का डिफरेंस दिया गया है, ए और सी का डिफरेंस दिया गया है, 1 का डिफरेंस कितना दिया गया 1 4 1 0 दिया गया है। तो फाइंड the total profit, तो टोटल प्रॉफिट कितना हो गया 4 2 6 और 1 7, तो 7 हो गया। तो ये कितना हो जाएगा 9870, ठीक है। तो जिनका ऑप्शंस में ये 9870 आया था उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए हम लोग, अच्छा चलिए, ये दो क्वाड्रेटिक दिया हुआ था, सेम क्वाड्रेटिक था, तो आप लोगों को यदि याद होगा आंसर तो मिला लीजिएगा। चलिए तो इसको हम लोग सोल्व करते हैं। तो ये 2:2:3, तो इसको हम लोग को 5 करना है, तो 5 करना है तो कैसे होगा, और यहाँ पे 24 हो जाएगा। तो ये देखिए ये -8, तो ये +8 और ये -3, ठीक है। और ये डिवाइडेड बाय 2 है तो इसको 2 से अभी डिवाइड नहीं करेंगे, यहाँ पे इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें जो भी वैल्यू आएगा तो ये बिना फ्रैक्शंस का हम लोग का काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये 6 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, इसमें 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इसको कंपेरिजन्स कर लेंगे, तो इसको कंपेरिजन्स करेंगे तो y is greater than x, ठीक है। तो इसका आंसर ये होता, ठीक है। तो ये मैं कैसे कर रहा हूँ, तो जिन लोगों को नहीं पता है वो आप लोग Playlist में मैं बना दिया हूँ कि कैसे मैं इसको शॉर्टकट में सोल्व करता हूँ, तो आप लोग उसको देखिएगा कि किस तरह से हम लोग शॉर्टकट में सोल्व करते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे प्रोसेस को एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो चलिए इसको भी हम लोग डिस्कस करते हैं, आप लोग जरूर देखिएगा इसको, जिसको नहीं समझ में आया होगा। एक तो होता है बच्चे की तरह कि इसको कॉमन लेकर के आप करिए, तो वो ज़माना चला गया, आपको कंपटीशंस निकालना है तो थोड़ा सा खुद को फास्ट करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे यदि हम लोग करते हैं तो 6 × 6 हो जाएगा, तो 2 × 3 2 × 3, तो ठीक है 36 पूर्ण है, तो ये -9 और -4, तो ये हो जाएगा कितना 9 और 4 हो जाएगा, ठीक है। 1 √9 1 √4 हो जाएगा x का। और ये y का यदि हम लोग करते हैं तो 3 3 3 2, ठीक है। तो यदि हम लोग करते हैं तो ये 54 है, तो ये 27 और 2 हो जाएगा, ठीक है। तो ये निगेटिव है तो -27 -2 हो जाएगा, फिर इसको साइन को पलटते भी हम लोग 27 और 2 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे 3 है तो 3 से डिवाइड नहीं करेंगे, फ्रैक्शन में आ जाएगा। इससे अच्छा है कि 3 से मल्टीप्लाई यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं, तो हो जाएगा कितना 27 12 हो जाएगा और ये 27 2 हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार देख लीजिए कि एक बार ये बड़ा हो जाता है और एक बार ये बड़ा हो जाता है, तो इसका जो है can not be determined हो जाएगा, ठीक है। X is equal to y और वो can not be determined वाला जो फिफ्थ नंबर का ऑप्शन होता है वो इसका सही आंसर होता है, ठीक है। तो चलिए इसको आप लोग खुद से कर लीजिएगा, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम दिया गया था और ये कैशलेट था, तो आप लोग कोशिश करिए कि कैशलेट्स हम लोग नहीं बनाएं एग्जाम्स में तो अच्छा है, क्योंकि इसमें यदि आप कहीं भी थोड़ा सा भी फंस गए तो पूरी की पूरी टाइम भी बर्बाद हो जाती है। तो इससे अच्छा है कि आप ना ही करें तो वही अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे बिल्कुल दिया गया था। तो सबसे पहले हम लोग डाटा को पढ़ते हैं, the ratio of the units manufactured by ABC, ठीक है। तो हम लोग manufactured by A B C is 5:6:7 दिया गया था, and the units of and the number of units manufactured by D is 200, ठीक है। तो number of unit manufactured by D is 200, ठीक है। तो यहाँ पे रेशियो वाला खाली है, बट यहाँ पे ऊपर में इसको 200 लिख दिया, ठीक है। The number of unit sold जो है हमारा ACD का जो है 6, सॉरी बी का नहीं है, ACD का है, ठीक है। ए सी और डी का दिया गया, ठीक है। ए सी और डी का जो है सो ये दिया गया। And number of unit sold by A is, number of unit sold by A is 60%, ये जो है 60% यहाँ पे सोल्ड हुआ है और 60% of total unit manufactured by A, and that of B is 50% of total unit manufactured by B, और यहाँ पे 50% सोल्ड हुआ है, ठीक है। और 240 यूनिट्स ऑफ सी, तो देखिए सी का जो है तो 240 यूनिट्स सोल्ड हुआ है, ठीक है। तो ये यहाँ पे 40 कब आएगा, जब यहाँ पे ये 30 होगा, ठीक है। तो जब ये 30 होगा तो यहाँ पे भी हम लोग 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब हम लोग इसको 30 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा। तो 60 is equal to 180, तो 100 is equal to, तो 6 3 18 और 6 4 26 56 30, तो ये हो जाएगा कितना, 300 हो जाएगा। तो ये 300 कब होगा, जब यहाँ 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो देख लीजिए यहाँ 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सारा आ जाएगा, तो यहाँ भी ये 360 हो जाएगा और ये 420 हो जाएगा, ठीक है।
और यहाँ पे क्या बोला गया है, तो यहाँ पे और यहाँ पे भी हम लोग 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, 150 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लोगों का कितना बोला गया है कि 50% सोल्ड हो गया है 360 का, तो 50% सोल्ड हो गया, तो ये कितना हो गया, तो ये भी 180 सोल्ड हो गया। तो देखिए सोल्ड का भी टोटल वैल्यू निकल गया यहाँ यहाँ यहाँ, और मैन्युफैक्चर्ड का भी निकल गया, मैन्युफैक्चर्ड का भी निकल गया, ठीक है, चारों का। तो वहाँ पे 4 क्वेश्चंस दिए गए थे, 5 नहीं थे, 4 क्वेश्चंस दिए गए थे। तो वो आपको इस वैल्यू को निकाल के सारे के सारे क्वेश्चंस यदि आपको ये निकल जाता तो वो बन जाता। वो मेरे पास वो क्वेश्चंस एग्जैक्ट क्वेश्चंस अवेलेबल नहीं है, ना ही ऑप्शंस अवेलेबल है, तो जो मेरे पास अवेलेबल है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलिए अब एक और क्वेश्चन था इसका मिक्सचर एंड डेलीगेशन से था, ठीक है। तो वो भी एग्जैक्ट क्वेश्चंस मेरे पास अवेलेबल नहीं है, तो सॉरी फॉर that, वो अवेलेबल नहीं है, तो वो आप लोग को कहीं मिलेगा तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा। और चलिए हम लोग अब रीजनिंग का, तो यदि हम लोग इसमें बात करें बेस्ट अटेम्प्ट का, तो आप इजीली जो है इजीली 10 to 12 questions एकदम से इजीली, एकदम बेसिक, जिनका भी थोड़ा भी सही था, जो थोड़ा सा भी 5 से 10 मॉक लगाए होंगे और जो टॉपिक्स को जान गए होंगे, वो इजीली 10 से 12 कर सकते थे। और 15 बेस्ट अटेम्प्ट माना जाएगा। करने के लिए तो 20 भी किया जा सकता था, बट टाइम का कांस्टेंट रहता है तो इसलिए प्रॉब्लम आती है। और एक चलिए ये और एक हो गया। आप रीजनिंग का मैं एनालिसिस कर दूं, तो रीजनिंग का मैं एनालिसिस कर दूं, ठीक है। तो रीजनिंग में आपको बता दूं कि एक वर्ड दिया गया था 96351514728, ठीक है। तो इसमें जो एक क्वेश्चन रहता है as many word between them करके जो रहता है, वो वाली क्वेश्चंस थी। आप लोग जो सेट मारते होंगे उनको पता चल गया होगा कि मैं किस टाइप के क्वेश्चंस का बात कर रहा हूँ। तो इसका आंसर जो है मोर देन 3 जो था, मोर देन 3, क्योंकि इसमें 4 पेयर्स बन रहे थे, तो मोर देन 3 वाला जो है इसमें जो जिन्होंने भी टिक किया है मोर देन 3, उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। और एक क्वेश्चन था ये GIJF था, ठीक है, और OQRM दिया गया हुआ था, DFG भी दिया गया हुआ था, ठीक है, और JLMH दिया गया हुआ था, और VXYT दिया हुआ था। तो इसमें जो है ये वाला आंसर जो हम लोग का बिल्कुल सही होता, ठीक है। और एक अनसर्टेन नंबर ऑफ पजल्स दिया गया था, उसमें जिनका 23 आया है वो बिल्कुल सही था, ठीक है। और एक पजल्स था सर्कल पे सिटिंग अरेंजमेंट पे, काफ़ी इजी पजल्स थी, दो ही पॉसिबिलिटी में आराम से बन रहा था, पटना दिल्ली वाला था, ठीक है। 8 पर्सन बैठे हुए थे और एक पजल्स दिया हुआ था, तो 6 पर्सन थे, और वो 2 डेट में जा रहा था, 9 और 15 में, और 3 मंथ्स दिया गया था। इस तरह का पजल था, वो भी काफ़ी इजी था, वो भी आप लोग आराम से कर सकते थे। तो उस पर भी 4 क्वेश्चंस थे। और एक दिया गया था आपका रैंकिंग बेस्ड दिया गया था, तो रैंकिंग बेस्ड में 3 क्वेश्चंस थे, रैंकिंग बेस्ड में 3 क्वेश्चंस थे, उसमें 2 क्वेश्चंस तो काफ़ी इजी था, वो A is greater than B करके था, 5 पर्सन्स बैठे हुए थे। तो इसमें एक सम करके था, वो थोड़ा सा लेंदी था, उसका मुझे एग्जैक्ट आंसर नहीं याद है कि क्या आया था। और 2 जो है इसमें भी काफ़ी इजी थे, तो इस तरह से हो गया। और एक और, हाँ, एक और वर्ड दिए गए थे, ठीक है, तो GREVIOUSLY, ठीक है, तो इसमें IEVL, इससे जो आपको वर्ड बनाना था कि कितने वर्ड बन सकते हैं, तो इससे मोर देन 1 वर्ड्स बन रहा है, ठीक है, एक एविल बन रहा है, अरे ठीक है, तो ये 2 वर्ड्स बन रहे हैं। तो बट ये मेरा शायद ये मेरा रॉन्ग हो गया था, क्योंकि मैं इसमें एक ही वर्ड देख के मार दिया था। उस समय में एग्जाम्स में प्रेशर्स भी रहते हैं, तो इस कारण से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स भी होती है। तो इस तरह से, और ये था, और कुछ था क्या, वेट वन मिनट, मैं थोड़ा सा और देख लूँ। हाँ, एक सेंटेंस रीअरेंजमेंट था जो कि कहीं नहीं अवेलेबल है, तो मैं आपको उसका आंसर बता दूँ कि क्या था उस सेंटेंस रीअरेंजमेंट में। तो सेंटेंस रीअरेंजमेंट में जिन्होंने BCADE जिनका ये आया था सेंटेंस रीअरेंजमेंट, उनका बिल्कुल सही है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करने का टाइम आ गया है। वीडियो आप लोग को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और आप लोग चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आने वाले सभी एग्जाम्स के क्वेश्चंस आपको इसी चैनल पे मिलेगा। और जो लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम का आपको नीचे लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके ज़रूर जुड़ जाइए, क्योंकि मैं ये PDF को वहीं पे पोस्ट करता हूँ, तो आपको डायरेक्ट PDF मिल सकती है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for listening, bye bye, thank you.